चाइना में कितनी सकता ही आए मतलब किया कैसे रोने कंट्रोल किया है देखो यह मेरे आफिस की बिल्डिंग है मैंने आपे मास्क लगाए हुए यह यहाँ पर चाइना वाली एप है अब यहाँ पर सब नॉर्मल है देखो लिफ्ट के बटन पर यह पॉलिफिन लगाई हुए तो उन्होंने यह सारी गलिया बंद कर दी थी सारी गलियां प्लीज प्लीज भाईयों आप इनको आप इसको वह करो आज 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 आपको बताने वालों कि यहाँ पर कैसे इन्होंने कंट्रोल किया था भी देखिए और मेरे स्टरबक्स है यहaneं अफिस के नीचे है आप सब लोग मास्क लगाए इओ हुए सब मास्क लगाने सब लोग और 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 यहां पर देखिए सारे लोग चल रहे हैецल चल फिल्पा रहे हैं अब मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि अब देखो यह मेरे ऑफिस की बिल्डिंग है जो कि है 72 फ्लोर से जाद है अब अब मैं आज आपको यह दिखाने वाला हूँ कि चैनल में कितनी सक्ता ही आ है मतलब कि कैसे रोने कंट्रोल किया है और हमें भी इन से कुछ सीखना चाहिए अब यह जैसा आपने सुना होगा सुदीर कुमार जी ने भी बताया था वहां पर कि वह है क्या बोलते है एक एप आ रही है यह यहां पर चायना वाली एप है इसके बिना आप किसी बिल्डिंग में एंटर नहीं कर सक करते और मैंने यहां पर मास्क लगाय हूँ देखिए आप मैंने यह पर मास्क लगाय हूँ है मास्क के बिना नहीं जानना अब मैं घ्राइण स्करिण और यहां पर जाऊंगा तो जो कि उस शरा है नहीं करने एक क्यी बारufen ऐस्पास तो इसका मतलब ग्रीन है तो ऑके पर फिर भी रहोगा मेरा टेंपरेचर और वह थे कर दोस्तों पर दिखा रहा था अब अब यह देखो यहां पर नई चीज वहन पर केमरे से मतलब मुऊ फेस मूँ सकैन करके गुश सकते हैं पर मैंने भी मास्क पहना है और मैं मास्क उतारना नहीं चाहता अब मैं जा रहा हूँ अपने ओफिस में 42 फ्लोर पर अभी आप देखना मैं आपको नई नीच चीजे दिखाऊंगे यहाँ पर अब देखें जैसे जाके लिफ्ट का बटन दबाते है अभी अभी देखते हैं लिफ्ट के बटन पे यह पॉलेथन लगाई हुए है और यह पॉलेथन हरे एक दो-तीन घटे में चेंज करते हैं ताकि किसी का हाथ लगाओ वाइरस वाइरस हो माँ पे तो चेंज होके दुबारे नया तो एक्चुली हमारे यहाँ पर सब नॉर्मल हो चुका है पर अभी भी यह बहुत सकता ही कर रहे हैं तो मतलब हमें भी अपनी गवर्मेंट का साथ देना चाहिए भाई हो यहाँ पर तो आप देख रहे हो कि इंसाम कैसा है बिना इस एप के आपको एंटर कुदिनी नहीं होने देते और अगर आपने मास नहीं पहना हुआ तो भी आपको कहीं भी एंटर नहीं होने देती हैं पर और इंडिया में तो काफी वैसे वीडियोज आ रहे हैं मतलब लोग खोले गुम रहे हैं वो बिल्कुल अच्छी बात नहीं है अब मैं अब मैं अपने ओफिस से जाता हूँ फिर हो यह यह मेरा उफिस है और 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 देखी है पता है इन्होंने ऐसे करा करा किया दा देखिए हो जैसे यह लगाओं काफी सारी गलिया प्रू गली है ना सारी सारी गली बंद कर दी और आने और मतलब जिसे मैं रहता था यहाँ पे इस गली में मेरा नम अभीशेक मैं इस गली में रहता था इधर लगा हो कोई सुनील नाम का रहता है कोई राहूल नाम का रहता है यहाँ पे तो इन्होंने ये सारी गलियां तो पहले करीब बंद क्योंकि आने जाने का रास्ता हो सिर्फ एक तो ये lockdown के टाइम पे सिर्फ एक रास्ता यही ये है रास्ता जाने का और पहली चीज जिसे मेरी building थी उसके यहाँ पे पी security guard जो की temperature चेक कर रहा फिर दूसरा यहाँ पे एक doctor और एक police कर्मी और एक और तीन लोग यहाँ पे बैठके चेक करते थे तो एक checking यहाँ होगी दूरी checking यहाँ होगी और तीसरी checking होई वालमार्ट में वालमार्ट जैसे हमारे हमारे पर shopping mall होता है न वैसा ही यहाँ पर shopping mall है तो अब तीसरी चाहिए नहीं होगी तो आप ये लगाओ कि मैं जैसे 500 मीटर के दायरे में तीन बार टेंपरेचर चेक होता था तीन बार टेंपरेचर पर इसका फायदा गया है भाई क्योंकि क्यों टेंपरेचर चेक कर रहे है और फिर temperature चेक करके अक्चली फायदे गया है देखो वाइरस की जो cycle है यह वाइरस है उसकी cycle है एक से एक से 14 दिन की एक से 14 दिन तो अगर यह सारे लोग lockdown कर दिये तो देखो 4 दिन के अंदर आ जाते हैं symptom 4 से 7 दिन के अंदर नर्मली तो 4 से 7 दिन के अंदर इनको बुखार आ गया तो फिर इनको जैसे हमने अलग कर दिया तो फिर यह वाइरस आगे नहीं फैलेगा इसलिए भाहियो lockdown के लिए बोल रहे हैं और यह plus 10 दिन लगा लो कि बही चलो मतलब फिर भी कोई अगर रहे गया तो उसको उसको पकड़ने के लिए पर अगर आप ऐसे ही सड़कों पे घूमते रहे तो यह भाहियो लोगडाउन कितने ही टाइम तक भी चलेगा क्योंकि एक भी बंदा अगर सड़क पे घूम रहा है और उसको वाइरस है तो दुबारा सारा फैला सकता है तो भाहियों चाए किसी भी धरम के हो किसी के भी हो तो आप यह चीज समझ लो यार कितनी मैंने असान बताईए कि यह उसकी साइकल है एक से चौधे दिन है सिर्फ चौधे दिन की बात यार चौधे अपना वो रखो अपना ख्याद रखो और किसी को भी सिम्टम आए आप खबर खबर करो चाहिए आपकी फैमिली वाला है चाहिए उसका है अपने अपने वहाँ की डिपार्टमेंट को पुलिस को भाई खबर करो और फिर इन चीज़ से निकलोगे अब देखो जैसे यह वाला मैंने बताया है यहां पर इन्होंने क्या करा था कि बड़े-बड़े ब्लॉक रख दिये थे मतलब इसे गली है ना गली बंद कर दिसी टोटल गली में इंट से मतलब हमारे हमारे इंट यूज होती है यहां पर हुए थे बड़े-बड़े ब्लॉक से यूज करते हैं लोग और इन्होंने इंट से यह बंद कर दिया यह बंद कर दी यह बंद कर दी और जिस जो गली नहीं बंद से उसे चैनलाइस कर दिया पर आने जाने का रास्ता सिर्फ एक और हर एक फैमिली के मेंबर को एक बार एक वेंडर्स होते हैं जो विक्रेदा होते हैं तो उनकी उनका समान यहां पर यहां पर एसे रखवा दे और फिर यहां से लोगों को आने आने जाने के लिए बोल दे तो अब ऐसे सही है तो भी लाइक नॉट बैड है तो अगर और आप जैसे आपकी कम्मुटी है आपकी Siati मतलब सिक्यूर होंगी Corona virus से क्योंकि 14 दिन कट और कोई symptom नहीं बिला कोई कोई किसी को नहीं मिदा तो आपकी सुसाइटी होगी Centers अमंई आपकी सुसाइटी की तरह है अगर ऐसे सव सौ सोशाइटी होंगी एक शैर में तो वो शैर हो गया सेफ और अगर ऐसे ही हाजार आप इसको follow करो भाईयों और अपने government का ऐसे साथ दो चाहे से और ना कोई अगर ये कहते है भई धर्म की बात करता है कि भी मुझे नहीं होगा और भी हम तो इस धर्म के हैं हम तो इसके हैं देखो इरान में कैथोलिक धर्म बहुत जाद है 85% और इरान में मुस्लिम धर्म बहुत जाद है 95% पर फिर भी वहां पर हुआ तो फिर मतलब ऐसा है कि अपनी दिमाग से भेहम निकालो और भी कोई अगर ये धर्म गुरु कहता है भी भार आओ भार तो पहले उस धर्म गुर कि आप लोग मर रहे हो तो ऐसा है कि भाई हो देखो ये ये तरीका है सिंपल ऐसे लोगडाउन का फॉलो करोगे तो इस वाइरस की चेन टूट जाएगी और चेन अगर टूट गी तो ये फैलने से रुप जाएगा और आप ऐसे करोगे कि आपने पहले अपनी सुसाइटी स से और हजार सुसाइटी शेयर वह बच गी सेफ होगी तो पूरा पूरा देश तो भाईयों ये ये प्लैन है मेरी साइट से देखो मैं कोई गौवर्मेंट गौवर्मेंट की साइट से हूँ नी मुझे कोई फेस्बुक पे दमकियों की देने की जरूरत नहीं है पहले पिस तो ना भाईयों ये है और चैना ऐसा देश उसने खतम कर दिया ये तो हमें सीखना चाहिए उन से और ना ये वहला प्लैन है तो प्लीज प्लीज फोलो करो गौर्मेंट का ऐसा साथ दो किसी मतलब इसमें पोलिटिक स्वाजी नहीं जरूर नहीं है क्योंकि हमारे देश को खड़ा होना चाहिए इस टाइम में तो फर आप उसमें आगया होगा शायद राइट तो फर मतलब अगर आपकी कम्मुनिटी है आपकी सुसाइटी है तो परस्नल लेवल लेवल पर ये कर लो यहां पे आपका घर है यहां पे सेक्यूर्टी गाड मतलब जो आपके घर के न वहाँ पर और कुछ लोग ऐसे थे कि इनको सिम्टम भी आये पर वो चुपाते थे तो क्या क्या कर सकती है गवर्मेंट इनाम रख सकती है इनाम बनलब जो भी इन लोगों के बतायेगा कि जिसको सिंटम आए है उसको भाई हजार रुबइं का इनाम दे दो वो दे दो तुभर आ हुआ इसनिक नमा और इसको दा और आप जलनेगे कोछी को किना है तो इतना मतलब एफिशेंट है यहां की कौझन किया था तब जा के बचे है तो इसलिए इसलिए निफहला कर लो दो उस पर लिखा हुआ है कि तना फैला कि तो नीरप चाला सीधी सीधी report लाइभा रही हो ओं लाइन एक website है गुगल पर coronavirus mortality rate लिखुए । सिधी सीधी website आ रही है उस पर सब सब देशो का है कि कितने फैल थे और कितना राइग रिकवर हो है और क्या-क्या हुआ, उस पर सब देश हो का यह तो आप उस पर के लोगडाउन बता है तो ये क्रूशिल टायम है भाईयों भी इसमें इसमें लोगडाउन का सपोर्ट करो परसनल लेवल पर करो ऐसा ऐसा नहीं है कि एक हाली गवर्मेंटी कर देगी आप परसनल लेवल पर भी करो सपोर्ट चाहे अपने बैस लगाने पड़े जान है तो हमिने बाखे लेवल बता है तो सबकर्शिनों कीैसे चाहिए कि अगर आजसे पांस दिनवा पॉजितिव होज जाएगा मतलब अभी नहीं है आज से पांस दिन बाद हो जाए पोजिटिव तो यह वाली एप हो जाएगी डाल तो मतलब मुझे भी कौन्ट एंड में रखेंगे तो मतलब इतना इतना हाइटेक सिस्टम है यह एप का कि मतलब आपको आपको जल्दी से लड़ी वो जो सरकार जो एप दे रही है वो इंस्टॉल करनी चाहिए और भाई अपनी सरकार की बात मानो यह टाइम साथ खड़े होने का है साथ खड़े होके इस सवारे से लटने का है अगर आप नहीं खड़े हुए अगर ऐसे गूमते र कर रहे हैं तो फिर प्लीज प्लीज भाईयों आप इनको आप इसको वो करो आप इनको परसनल लेवल बेबी और गवर्मेंट की सपोर्ट करिये और बचाई भाईयों देश को चलो सही है फिर ओके थैंक यू थैंक यू भाईयों संदीब सोनी जी रहूत सोनु कुमार बहुजन समाज से जोड़ी हर खबर जानने के लिए सबस्काइब करें दशोद्र और बेल आइकन दबाना ना भूलें